नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों स्वागत करता हूं आप लोगों का फिर से एक नए ब्लॉग में। जैसा कि आप जानते ही हैं दोस्तों, मैं वीरेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं Birendra Bhaiya Vlogs। तो दोस्तों आज का ताज़ा अपडेट रहेगा दोस्तों, जो कि पिपलावा से लेकर पटना तक का हमारा सफ़र रहेगा, जो कि पिपलावा के बाद भी कुछ जगह पर काम चल रहे हैं और नौबतपुर के बाद मैं दिखाऊंगा दोस्तों कि रोड का काम चल रहा है, तो रोड कहाँ तक बना है और कहाँ अभी नहीं बना है, वो पूरा ताज़ा अपडेट हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। और हम अभी हैं पिपलावा में दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं पिपलावा का ये मार्केट है। तो पिपलावा के बाद हम चलते हैं और आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि पिपलावा के बाद जो है एक जगह जो है पूरा जो है जाम लग जाता है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर पुल का निर्माण किया जा रहा है और सिंगल होने के कारण, सिंगल रास्ता होने के कारण बहुत से जाम लग जाते हैं। तो उसका काम हम आपको दिखाएंगे, अपडेट में दे, देना चाहता हूं दोस्तों, जो कि ये ताज़ा अपडेट रहेगा कि उस ब्रिज का काम कहाँ तक हुआ है, जो पुलिया जो बन रहा है वो पुल का निर्माण कहाँ तक हुआ है, क्योंकि इस रोड में कभी जाम नहीं लगते थे दोस्तों। जो कि पटना से आप आते थे नौबतपुर होकर मसौढ़ी या तो गया जाते थे, तो इस रोड में कभी जाम का समस्या नहीं रहता था। लेकिन आप आए होंगे तो देखते होंगे दोस्तों कि पिपलावा के पास में अगर लगन के टाइम में तो घंटों जाम लगता है और ऐसे भी जाम की समस्या बनी रहती है दोस्तों वहाँ पर, क्योंकि अभी पुल का निर्माण वहाँ पर चल रहा है। और नौबतपुर लख पर भी देखते होंगे दोस्तों तो काफ़ी लंबा जाम लग जाता है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पर जो है जाम लगता है और उसका काम कहाँ तक हुआ है। तो हमारे वीडियो में अंत तक बने रहिएगा दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा फिर से एक ही रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों कि हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी हम ताज़ा अपडेट देंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा दोस्तों, और हमारा वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आगे, वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा और आपको ताज़ा अपडेट देते हैं। तो चलिए चलते हैं।
दोस्तों फाइनली पहुंच गए हैं। यही वो जगह है दोस्तों जो कि पिपलावा के बाद आप आएंगे तो दो किलोमीटर के बाद जब बढ़ेंगे तो यही वो पुलिया का निर्माण हो रहा है दोस्तों, जहाँ की आप देख रहे हैं। इसी जगह पर दोस्तों बहुत से जाम लग जाते हैं क्योंकि अभी ये पुल का निर्माण चल रहा है और इस जगह पर इतना जाम लग जाता है कि क्या ही बताएं आपको। एक ही रास्ता, सिंगल रास्ता होने के कारण गाड़ी इधर से आ जाते हैं, उधर से आ जाते हैं, तो दोनों तरफ से निकल नहीं पाते हैं, इसलिए काफ़ी लंबा जाम का सामना यहाँ पर करना पड़ता है दोस्तों। और लगन के टाइम में तो मानिए तो घंटों जाम में यहाँ फंसना ही पड़ता है। तो दोस्तों जल्द से जल्द उम्मीद करता हूँ कि इस पुल का निर्माण किया जा सके और जल्द से जल्द हम लोगों को जाम से छुटकारा मिल सके। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आगे और आगे आपको दिखाते हैं। और एक बात और बताते हैं दोस्तों कि पटना से जब भी आप आएंगे, गया की ओर जाना है तो इस रा-, रास्ते से जब आप जाएंगे तो आपको हर जगह पेट्रोल पंप देखने को मिलेगा दोस्तों, क्योंकि इस रोड में जब एंट्री करेंगे तो आपके घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि पेट्रोल मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर हर साधन है दोस्तों, हर जगह पर आपको पेट्रोल पंप देखने को मिल जाएंगे, तो घबराने की बात नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारे राइट साइड में भी पेट्रोल पंप है, जगह जगह पेट्रोल पंप है। और जहाँ पर पुल का निर्माण हो रहा था वहाँ पर भी पेट्रोल पंप है। कहने का मतलब है दोस्तों कि हर तीन चार किलोमीटर पर यहाँ पेट्रोल पंप आपको देखने को मिल जाएगा। इसलिए आप अगर गया से भी आते हैं, पटना जाना है तो नौबतपुर वाले रोड से आप अगर जाएंगे तो हर जगह पेट्रोल पंप मिल जाएंगे दोस्तों। और आ-, आपका अगर गैस का गाड़ी है, गैस वाला गाड़ी है तो यहाँ पर गैस का आपका गैस पंप भी है, मिल जाएगा दोस्तों। तो गैस लेने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। जैसा कि आप देख रहे थे वहाँ पर जो है टेम्पू वगैरह लगे हुए थे, तो सारा टेम्पू का लाइन लगा हुआ है गैस लेने के लिए। तो गैस पंप, पंप भी इस रोड में देखने को मिल जाएगा आपको। तो दोस्तों चलिए वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा और आगे आपको अपडेट देते हैं रोड का, जो कि कहाँ पर रोड बन, बन रहा है और कितना बन चुका है या कितना अभी बाकी है, तो उसका भी मैं ताज़ा अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को छोड़कर मत जाइएगा, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है। तो चलिए दोस्तों हमारे साथ बने रहिए वीडियो में और आगे आपको दिखाते हैं कि कहाँ पर रोड बन रहा है और कहाँ कितना काम हो चुका है, वो भी मैं सारा अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं। दोस्तों नौबतपुर लख पर हम पहुंच चुके हैं और यहां से आपको दिखाएं तो दोस्तों अगर आप सीधे चले जाते हैं तो नौबतपुर बाज़ार में आप चले जाएंगे और यहाँ से हम टर्न लेते हैं क्योंकि बाज़ार में दोस्तों काफ़ी जाम रहता है, मार्केट है ना, इसलिए जाम उम रहता है, इसलिए हम यहाँ से टर्न लेकर और इस रोड पर चलेंगे दोस्तों, जो कि आप यहाँ से इस रोड को अगर लेफ़्ट साइड आपको दिखाएं तो यहाँ से आप चले जाएंगे विक्रम और इस आगे से सीधे चले जाएंगे तो पटना और नौबतपुर होते हुए निकल जाएंगे। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और कहाँ पर जाम की समस्या लगती है, क्योंकि तीन मुहानी होने के कारण दोस्तों, तीन मुहानी क्या कहें आपको, चार मुहानी कहते हैं, क्योंकि पटना से आते हैं तो सीधे चले जाएंगे, फिर जो है नौबतपुर बाज़ार में चले जाइएगा और फिर जो है नौबतपुर होते हुए विक्रम चले जाइएगा, तो चार मुहानी इसे कहते हैं। यहाँ पर काफ़ी लंबा जाम लग जाता है दोस्तों, क्योंकि लख, ये जो लख मेन बाज़ार है ना दोस्तों, तो लख के बाज़ार से जो भी गाड़ियाँ निकलती है और इधर से हम लोग विक्रम से होकर अगर आते हैं या फिर जो है पटना से होकर जो गाड़ियाँ आती है तो बहुत ही दिक्कत यहाँ पर हो जाता है, बहुत ही जाम हो जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर प्रशासन जब आता है तभी जो है क्लियर हो जाता है, जाम की समस्या फिर ख़त्म होती है। लेकिन हर लोगों को जल्दी है जाने के लिए, इसलिए ज़्यादा परेशान बाइक वाला ही करता है दोस्तों, जो कि आगे जाकर बाइक हिला देता है, चाहता है कि बहुत जल्दी पहुंचेंगे लेकिन आगे जाकर फंस जाता है और उसी के कारण जो है जाम पूरा लग जाता है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जैसा कि आपको हम दिखाते हैं यही वो जगह है दोस्तों जहां पर काफ़ी जो है जाम का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जगह यहाँ पर बहुत कंजस्टेड है और जो भी ट्रक अगर आ जाता है ना तो जाम की समस्या बन जाती है यहाँ पर। जाम जब एक बार लग जाता है दोस्तों तो फिर यहाँ पर मानिए कि घंटों जाम में आपको फंसना ही पड़ेगा। अगर कभी आप आए होंगे तो जाम का सामना ज़रूर किए होंगे यहाँ पर। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये जो है दोस्तों सीधे रोड जो है भूसौला लेके चली जाएगी, जो कि पटना हो पटना सीधे निकल जाती है दोस्तों भूसौला होते हुए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर रोड बन रहा है और कहाँ अभी बाकी है, तो मैं आपको दिखाऊंगा। ये रोड तो बिल्कुल बना हुआ है दोस्तों, इसमें कोई डाउट नहीं है। जिस रोड से हम जा रहे हैं ना, ये रोड पूरा बना हुआ है, लेकिन हमारे लेफ़्ट साइड में नाला जो देख रहे हैं दोस्तों, तो नाला के बगल से एक रोड और बन रहा है, जो कि यहाँ पर दोस्तों एक रोड जो है जाने वाला रहेगा, एक रोड आने वाला रहेगा। तो इससे काफ़ी हद तक समस्या ख़त्म हो जाएगी दोस्तों, एक्सीडेंट का चांस बहुत हद तक कम हो जाएगा, क्योंकि इस रोड पर दोस्तों बहुत ट्रैफिक हो चुका है और जो भी रोड पर गाड़ियां आती है जाती हैं, वो हर लोग चाहता है कि स्पीड में गाड़ियां ले जाएं, तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है दोस्तों। काफ़ी जो है प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, क्योंकि सिंगल रोड है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस रोड पर अभी जान बाकी है इस रोड में, इसलिए अब यहाँ पर दिखाएं आपको तो बगल में स्कूल है दोस्तों, जो कि बच्चों को पार किया जाता है गाड़ी रोककर, तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि एक्सीडेंट का चांस बहुत कम हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि जब बच्चे इस पार से उस पार गुजरते हैं और गाड़ियाँ स्पीड में रहती है तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगी, एक्सीडेंट का चांस बन जाता है। इसलिए यहाँ थोड़ा सा नियम अपनाया गया है कि गाड़ी को रोककर बच्चे को पार करते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। और दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। और इस रोड में दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इस रोड में ट्रक का आवागमन बिल्कुल ही बैंड है, क्योंकि दोस्तों अगर ट्रक जब इस रोड में अगर गुजर जाएगा ना तो पूरा ही रोड बर्बाद हो जाएगा और जाम पूरा इस रोड पर जाम की समस्या बन जाएगी। इसलिए दोस्तों इस रोड में ट्रक आने जाने का सुविधा नहीं है, ट्रक को नहीं लिया जा सकता है, ट्रक को बिल्कुल बंद कर दिया गया है इस रोड में। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। और वो जो दोस्तों आप लंबा वाला जो पुल देख रहे हैं ना, वही है दोस्त दोस्तों Bihta sarmera road.
जो कि सिक्स लेन ओवर ब्रिज है दोस्तों, बिहटा सरमेरा। और यहाँ पर नीचे में आपको रोड पर दिखाएं तो बहुत काम बाकी था यहाँ पर दोस्तों, जो कि यहाँ पर भी पिच कर दिया गया है। और ये दोस्तों बहुत ही अच्छा बन गया है six lane Bihta Sarmera road. बहुत ही उस पर चलिएगा दोस्तों, बहुत मज़ा आएगा उस रोड पर। तो दोस्तों जैसा कि आप हमारे लेफ़्ट साइड देख रहे हैं, यहाँ पर तो पेड़ बगीचा है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे से मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे लेफ़्ट साइड में आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तो रोड बन चुका है लेकिन जहाँ तहाँ रोड बहुत बाकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, क्योंकि गाड़ी पर से पूरा क्लियर आपको नज़र नहीं आएगा, आगे बढ़ेंगे तो आपको क्लियर नज़र आएगा, क्योंकि पेड़ बगीचा होने के कारण थो, थोड़ा सा दोस्तों लेफ़्ट साइड में आपको नज़र आ रहे होंगे। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, तो लेफ़्ट साइड में आपको नज़र आ रहे होंगे कि रोड जो, जो है बन चुका है, लेकिन पूरी तरह से बना नहीं है, लेकिन बन जाएगा तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। जैसा कि यहाँ से साफ आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, लेफ़्ट साइड में आप देख रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर इस रोड में आते जाते हैं ना, तो बीच में नाश्ता का भी प्रबंध है दोस्तों। अगर भूख भूख लग जाए तो नाश्ता वगैरह भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, नाला जो है उड़ाही किया गया है और लेफ़्ट साइड में जो भी रोड बना नहीं था उस रोड को बनाया गया है, लेकिन पूरी तरह से अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। जब कंप्लीट हो जाएगा तो एक रास्ता से जाएगा, एक रास्ता से आएगा, तो वाहन को बहुत सुविधा हो जाएगा दोस्तों आने जाने में। जो कि दोस्तों भूसौला से लेकर नौबतपुर तक का ये रोड बना हुआ है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे और आपको दिखाते हैं कि कहाँ तक रोड बना है और कहाँ अभी बाकी है। तो हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा दोस्तों। ब्लॉग अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आप लोग दोस्तों कमेंट नहीं करते हैं, वीडियो अच्छा लगता है तो एक कमेंट, प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों कि हमारा वीडियो आपको कैसा लग रहा है, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे आपको दिखाते हैं। हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा दोस्तों, अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारे लेफ़्ट साइड में आप देख रहे हैं, यहाँ जो है थोड़ा बहुत काम बाकी है रोड का, जो कि कंप्लीट नहीं हुआ है। हमारे लेफ़्ट साइड में आप देखिएगा दोस्तों, देखिए इस जगह पर थोड़ा बहुत काम बाकी है और आगे आ, आगे और आपको दिखाते हैं कि कहाँ तक काम हुआ है, कहाँ भी बाकी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे लेफ़्ट साइड में मिट्टी उट्टी भरा गया है, लेकिन यहाँ पर रोड अभी बाकी है, पूरी तरह से पिच नहीं हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे और बढ़ते हैं, आगे आपको और दिखाते हैं कि कहाँ तक रोड रोड जो है नहीं बना है। और ये नाला वगैरह को देख रहे हैं कि वो राही किया हुआ है दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जहाँ तहाँ रोड बना है जहाँ तहाँ अभी बाकी है। तो दोस्तों वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा और वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और भूसौला तक हम आपको लिया चलते हैं दोस्तों, जो कि पटना में ही है भूसौला। तो भूसौला तक हम आपको लिया चलते हैं और दिखाते हैं कि कहाँ तक रोड बना है या कहाँ अभी बाकी है। तो चलिए वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा दोस्तों। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इस जगह पर अगर आपको लंबे सफ़र में जा रहे हैं और नाश्ता करना है तो इस जगह पर आपको दोस्तों एक से एक होटल देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर नाश्ता वगैरह आप कर सकते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं काफ़ी भीड़ रहता है दोस्तों यहाँ पर, इस जगह पर काफ़ी भीड़ रहते हैं, लोग गाड़ी रोक रोक के जो है नाश्ता करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे आपको दिखाते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे लेफ़्ट साइड में कि जितना भी नाला था सबको उराही किया गया है रोड बनाने के लिए, जो कि रोड बन चुका है दोस्तों और कहीं अभी बाकी है, थोड़ा बहुत बाकी है। जब पूरी तरह से बन जाएगा तो वाहन का आना जाना शुरू हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा दोस्तों।
दोस्तों और इस तरफ आपको दिखाएं तो दोस्तों हमारे लेफ़्ट साइड में तो रोड इधर जो है बना हुआ है दोस्तों, लेकिन आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे, लेकिन मैं जो बता रहा हूं दोस्तों रोड इधर बना हुआ है। और फाइनली हम भूसौला पहुंचने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ से भूसौला तक का रोड पूरा कंप्लीट है लेफ़्ट साइड वाला, आपको हल्का फुल्का दिखाई भी दे रहे होंगे दोस्तों। और डाइवर्सन भी बन चुका है, डाइवर्सन भी लग चुका है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं लोहे का साइड में ग्रिल लग चुका है। तो दोस्तों पहुंचने वाले हैं patna. तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट हमारा है, तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और चैनल को दोस्तों अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जो लोग नए नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग हमारे चैनल पर दोस्तों आते रहते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हम भूसौला पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।